ट्रक ड्राइवर भी इंसान है और हर आम इंसान जैसे उसे भी नींद, आराम, भोजन और सम्मान की आवश्यक्ता होती है लेकिन हमारे देश के हाइवेज पर ट्रक जैसा बड़ा वाहन चलाने का मुश्किल काम करते ट्रक ड्राइवर्स के लिए मूलभूत सुविधाओं तक का इंतजाम नहीं होता ड्राइवर्स की जिन्दगी तनाव से भरी रहती है और ये दुरगटनाओं का एक प्रमुक कारण है रोड के ओपर गाड़ी जब खड़ी होगी तो डीजल की चोरी, बैटरी की चोरी, स्टैपनी की चोरी, तिरपाल की चोरी, माल की चोरी, पुलिस के वाँ खड़े होने पार्किंग पे उसंके डंडे ये सब कुछ जिलना पड़ता है जो नीद है वो हाडली पूरे 24 गंटे में 2-5 गंटे ही हो पाती है और जब आदमी 6 गंटे सोना चाहिए और 2-3 गंटे में सोएगा तो उससे क्या होगा, एक्सिडेंटी होगा इस समस्या के हल के रूप में जैपूर से अजमेर जाने के रास्ते में नैशनल हाइवे 8 पर दुद्दू नाम की जगे पर अगरवाल पैकर्ज और मुवर्स द्वारा बनाया गया ड्राइवर सेवा केंद्र एक नायाब कोशिश है इस केंद्र में लंबे सफर पर निकले ट्रुक ड्राइवर्स की बुन्यादी इंसानी जरूरतों का खयाल रखा जाता है सोने, रहने, खाने, नित्यकर्म आदी की मुफ्त सुविधाएं हैं, कोई भी ट्रक चालक इस केंद्र का इस्तमाल कर सकता है इस केंदर में ट्रक चालक को सिर्फ सुविधाये ही प्राप नहीं होती, बलकि अक्सर सड़कों पर जिल्लत और अपमान सहते ट्रक ड्राइवर को सराहना और सम्मान भी मिलता है हर ड्राइवर जो भी केंदर में आएगा उसके हम पितल की परात में पानी डाल कर उसके पाउं दोएंगे उसके बाद कहेंगे आओ सिरी माद इस केंदर के कारण 40% मेरे एक्षिड्ट कम हुए है मेरे ड्राइवर को नीज मिल गई बलकि रोजाना सडक दुर घटनाओं में जा रही कई निर्दोश जिंदगियों को बचाया जा सकता है